Hello everyone, so how are you all? I hope you all will be very good and in the same good way all of you people will be studying. तो आज का वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ ba 1st year, यहाँ पे आप देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे दिया हुआ है ba 1st year Examination 2024 का Hindi literature का पेपर फर्स्ट आपके लिए मैं लेकर आ चुका हूँ, प्राचीन हिंदी काव्य पर आधारित है। ठीक है, तो आप इसी तरह बहुत अच्छे से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, टाइम की बर्बादी ना करते हुए। तो यहाँ पे पहला दिया हुआ है, निम्नलिखित की प्रसंग व्याख्या करनी है आपको, जो कि संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या यहाँ पे तीनों करनी है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे क दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, हाँ कुछ दोहे दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको पढ़ लेना है उसे। और अथवा में उसी के जैसे ही फिर से दिया हुआ है, हाँ कुछ दो या दो, दो तीन यहाँ पे दिए हुए हैं, उसको आपको करना है। उसके बाद ख में दिया हुआ है उसी के जैसे, हम्म, जो कि दिया हुआ है उसका आपको इसमें करना है। और ग में भी वैसे ही दिया हुआ है, आप इसको वीडियो की रोक कर आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। अथवा में भी उसी के जैसे दिया हुआ है। ठीक है, मेरे पास टाइम नहीं है इसलिए मैं आपको पढ़कर नहीं बता सकता, आप लोग देख लेंगे। उसके बाद दिया हुआ है, यहाँ से हम शुरू करते हैं प्रश्न दूसरा, कबीर कवि भी हैं, ठीक है, भक्त भी हैं और समाज सुधारक भी, उदाहरण सहित इस कथन की विश्लेषणात्मक कीजिए। देखिए कबीर जी कवि भी हैं और साथ ही साथ भगवान के भक्त भी हैं, ठीक है, और समाज सुधारक भी हैं साथ ही, जो कि आडंबरों के सख्त खिलाफ थे कबीर जी। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, समाज सुधारक भी थे। और उदाहरण हम आपको देने हैं, आपको उसके दोहे में पढ़ने से मिलेगा। ठीक है, तो उदाहरण यहाँ पे आपको देने हैं, सहित इस कथन का विश्लेषण भी आपको यहाँ पे करना है। ठीक है, अथवा में दिया हुआ है उसी के नागमती वियोग खंड के संदर्भ में जायसी के वियोग वर्णन का वैशिष्ट्य निरूपित कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपको उसको करना है। उसके बाद सूर, यहाँ पे सूर का भ्रमर गीत, विप्रम्ल, विप्रम, सॉरी, विप्रलंब श्रृंगार का उत्कृष्ट उदाहरण है। इस कथन की समीक्षा आपको करनी है, यहाँ पे कमेंट आपको उसमें करनी है। उसके बाद अथवा में दिया हुआ है उसी के अयोध्या कांड के आधार पर तुलसीदास के काव्य सौष्ठव पर प्रकाश आपको यहाँ पे डालनी है। ठीक है, तो भैया 8 नंबर का क्वेश्चन है, आप लोग इसको देख लेंगे। उसके बाद आता है चौथा, अपने पाठ्य पद्यांशों के आधार पर घनानंद के काव्य की मूल संवेदना एवं काव्य सौंदर्य पर, पर आपको विचार यहाँ पे करनी है। 8 नंबर का क्वेश्चन, इसको भी आप अच्छे से देख लेंगे। उसके बाद अथवा में दिया हुआ है उसी के भक्ति काल को हिंदी साहित्य साहित्यिक का साहित्य ऐतिहासिक का स्वर्ग युग कहे जाने वाले कारणों की विवेचना यहाँ पे आपको करनी है। कारण आपको सोचकर उसको लिखना है। ठीक है, उसके बाद पांचवा आपका आता है क्वेश्चन, निम्नलिखित विषयों में से किन्हीं तीन पर टिप्पणी आपको यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। तो फर्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे सूफी काव्य परंपरा और जायसी। तो सूफी काव्य धारा जो कि है, जो कि मुसलमान लोग ज़्यादा लिखते हैं, सूफी संत उसी में ज़्यादा होते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा है विद्यापति की रचनाएं। तीसरा दिया हुआ है रहीम के नीति परक दोहे। अब रहीम के नीति परक दोहे आपको पढ़ने होंगे तभी आप टिप्पणी लिख के पाएंगे। उसके बाद रीति मुक्त काव्य धारा के बारे में आपको, और रस खान जो कि एक मुसलमान होकर हिंदू भगवानों की यहाँ पे सौंदर्य का वर्णन करते थे, रस खान का काव्य सौंदर्य यहाँ पे आपको टिप्पणी लिखना है। उसके बाद छठवां दिया हुआ है निम्नलिखित में से किन्हीं बारह प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर दीजिए। संक्षिप्त में उत्तर आपको देना है भाई। उसके बाद पहला दिया हुआ है तू बाम्भन मैं काशी का जुलाहा, किस कवि का कथन है भाई? अब ये जान लो, ठीक है। काशी का जुलाहा, काशी का जुलाहा इस वर्ड से आपका आता है जो कि जुलाहा परिवार में जन्मे थे कवि कबीरदास। तो कबीर जी यहाँ से काशी का जुलाहा, ये कवि किस क, किस कवि का कथन बोल रहा है और कवि वो भी थे, तो यहाँ पे ये कबीरदास का कथन हो जाएगा, तू बामन में काशी का जुलाहा। उसके बाद दूसरा है कबीर के गुरु का नाम लिखिए। तो यहाँ पे आपको उसके गुरु का नाम पता होना चाहिए। यहाँ पे आप लोग कमेंट में बताएं क्या नाम है उनके गुरु का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चौथा दिया हुआ है, तीसरा का दिया हुआ है सॉरी, रामचरितमानस में कितने कांड है ये आपको लिखना है। शायद बारह कांड है उसमें मुझे लगता है भाई, आ, मैं क्योंकि मैंने एक बार पढ़ा था रामचरितमानस, उसमें मुझे ज़्यादा याद नहीं है, लेकिन बारह कांड है शायद। यहाँ पे चौथा दिया हुआ है विद्यापति की पदावली किस भाषा में रची गई है, ये भी आपको बताना है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है पांचवा, रास पंचाध्यायी किसकी रचना है, ये आपको भी बताना है। उसके बाद रस खान के काव्य में किस रस की प्रधानता है, ये आपको बताना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप मलिक मोहम्मद जायसी कहाँ के रहने वाले थे, ये आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद दिया हुआ है राजा रतन सेन को जायसी के पद्मावत में रानी पद्मावती के बारे में सूचना किससे प्राप्त होती है, ये भी आपको बताना है। उसके बाद दिया हुआ है बारहमासा वर्णन से क्या अभिप्राय है, भ्रमर गीत में भ्रमर शब्द से क्या आशय है। उसके बाद उसी के जैसे भ्रमर सार, भ्रमर गीत सार में गोपियों को कृष्ण का संदेश देने वृंदावन कौन जाता है, और नागमती के पति का क्या नाम था। उसके बाद है यहाँ पे रहीम का पूरा नाम क्या है, ये आपको बताना है, रहीम भाई। उसके बाद दो सौ बावन वैष्णवों की वार्ता किसकी रचना है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन आपका, अष्टछाप के किन्हीं दो कवियों के नाम यहाँ पे आपको बताने हैं। तो ये रहा भाई आपका सॉरी Hindi Literature का प्रश्न पत्र। तो आप किस बहुत अच्छे से करेंगे, अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। I hope ये पूरा वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा होगा। यूज़फुल रहा तो हमारे चैनल को Subscribe करेंगे, और अगर आपको किसी विषय की ज़रूरत है प्रश्न पत्र की तो प्लीज़ Comment करेंगे। तो मिलते हैं इसी एक और यूज़फुल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।